गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें, किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। और इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की गाइडेंस लेते हैं। कौन सी गाइडेंस होगी आपकी, कौन सा होगा आपका मूलांक, यदि आपको नहीं पता है तो उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 15 यानी कि 15, तो 1 और 5 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 6, तो नंबर 6 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 9 अगस्त 2023। नंबर 9 आप तो जानते ही हैं कि कितना ऑस्पिशियस अंक होता है और नंबर 9 के जो स्वामी होते हैं वो होते हैं मंगल। और ये इतना शक्तिशाली अंक होता है, इसकी ऊर्जा इतनी प्रबल होती है, जैसे कि 9 प्लैनेट होते हैं, 9 प्लैनेट्स होते हैं और 9 ही देवियां भी होती हैं। तो आप समझ जाइए कि नंबर 9 कितना ऑस्पिशियस है। अगर आपने सुना हो कि एक समय पर एक ऋषि हुए थे, मार्कंडे ऋषि, जिन्होंने कि मार्कंडे पुराण की भी रचना की है, बहुत ही ज़्यादा ज्ञानी थे वो। और जब वो मात्र 12 वर्ष के थे तो ऐसा कहा गया था कि उनकी आयु उतनी ही है। तो उस छोटे से विद्वान बालक ने क्या करना शुरू किया, भगवान शिव की उपासना करनी शुरू की, उनके पार्थिव लिंग की। और उसके बाद उन्होंने बीज मंत्र जो है, जिसे कि हम महामृत्युंजय मंत्र भी कहते हैं, ओम होम जूम सह, इस मंत्र की उन्होंने रचना की और लगातार निरंतर उनका जाप किया। और जब कहा जाता है कि यमराज उन्हें लेने के लिए आए उनके जीव को, तो उस वक्त महादेव को उन्होंने प्रसन्न किया और साक्षात महादेव ने दर्शन किए, दर्शन दिए, उन्हें इंटरफेयर किया इस विषय के भीतर और उन्होंने यमराज को ले जाने नहीं दिया और दीर्घायु, दीर्घायु प्रदान की किन्हें, मार्कंडे ऋषि को। और उसके बाद ही जो उनका बनाया हुआ जो महामृत्युंजय मंत्र है, जिसके द्वारा हर प्रकार की रोग व्याधि बाधा अगर किसी को होती है तो वो उनका उच्चारण करते हैं, सवा लाख मंत्र का जप करते हैं या करवाते हैं किसी विद्वान के द्वारा, जिससे कि उन्हें लाभ प्राप्त होता है। तो कहीं ना कहीं हमारे वेदों में, हमारी सनातन पद्धति में, हमारे भारत का जो गौरवशाली इतिहास है, उसमें इतने ज़्यादा, अ, जो महान संत और ऋषि मुनि हुए हैं, जो अपने आप में महावैज्ञानिक थे, जिन्होंने ऐसे बीज मंत्रों की रचना की बहुत छोटी उम्र में, जो कहीं ना कहीं आज भी हमारे लिए लाभदायक हैं। और कहा जाता है कि जो नंबर 9 है, नंबर 9 की जो एनर्जी है वो कहीं ना कहीं शिव शक्ति ऊर्जाओं का समागम है। यदि आपने सुना हो महान वैज्ञानिक निकोल टेस्ला के बारे में, तो उन्होंने भी 369 की थ्योरी दी, जिसके अंदर नंबर 9 को उन्होंने बहुत ऑस्पिशियस नंबर बताया। ऐसा कहा जाता है कि नंबर 9 की ऊर्जा इतनी पावरफुल होती है कि यदि आप 9 बार किसी कार्य को करते हैं या आप 9 प्लैनेट्स या नवदुर्गा की उपासना करते हैं या फिर पूरे दिन भर में आप तीन बार, छह बार और नौ बार किसी इस टेक्निक का उपयोग करके अपनी पॉजिटिव विजुअलाइजेशन करते हैं तो जो भी चीज़ आप प्राप्त करना चाहते हैं पूरे दृढ़ निश्चय के साथ आप उसे अवश्य ही प्राप्त कर सकते हैं। आइए दोस्तों, आज के कार्यक्रम को हम आगे बढ़ाते हैं। आज के दिन की ऊर्जाओं का भी हम विशेष ध्यान रखते हुए आज के दिन की ऊर्जाओं को हम सभी ये प्रण लें कि बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होने देंगे। आइए जानते हैं मूलांक एक के लिए आज हमें एंजल एंसेस्टर्स क्या गाइड कर रहे हैं। 9 अगस्त 2023 के लिए ग्रेट टीचर का कार्ड आया है। आपको कहा गया है कि आपके जीवन में आपने इतना कुछ अनुभव किया है, इतना कुछ आपने उतार चढ़ाव देखा है, जो संघर्ष आपने देखे हैं, कहीं ना कहीं उसका जो एक परिणाम है, इसका एक सुखद परिणाम, क्योंकि आपने बहुत कुछ सीखा है, आपको आपके परिस्थितियों ने ही, आपके संघर्षों ने ही आपको एक बेहतर व्यक्तित्व बनाया है। तो आज आपको क्या करना है, आपको यही आपके एक्सपीरियंसेस आप आपके काम आने वाले हैं। फिर वो चाहे आपके घर का कोई मैटर हो या आपके ऑफिस का कोई मैटर हो, आपके अनुभव, आपका जो एक्सपीरियंस है वो आपको लोगों से अलग बनाएगा, भीड़ से अलग बनाएगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 9 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमें कहा गया है, हर्मिट का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है, माना कि आज की ऊर्जा बहुत ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन कहीं ना कहीं आज के दिन आपको थोड़ा सा शांत रहना भी ज़रूरी है, क्योंकि आज आपको कह-, कहते हैं ना दोस्तों कि तीर को जितना पीछे खींचा जाता है उतना ही तेज़ी से वो अपने लक्ष्य की तरफ पहुंचता है। तो आज वही समय है आपका, थोड़ा सा अपने आप को आपको आज ब्रेक देने की ज़रूरत है, रिचार्ज आपको अपने आप को करने की ज़रूरत है। थोड़ा सा आज आप पीछे अपने आप को खींचिए, फोकस ऑन योर सेल्फ, अपनी वेलबींग पे फोकस कीजिए और तब आप आगे बढ़िए। देखिए किस तरह से आप आज की ऊर्जाओं का सदुपयोग करके आप अपने जो टारगेट है उसे अचीव कर पाएंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें क्या गाइड कर रहे हैं 9 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमें गाइड किया जा रहा है, लॉर्ड का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई विशेष पद की प्राप्ति हो सकती है, आपकी पदोन्नति भी हो सकती है, साथ ही साथ आपको कोई ऐसा कार्यभार दिया जा सकता है, ऐसी कोई जिम्मेदारी दी जा सकती है अपने परिवार के अंदर या अपने कार्य क्षेत्र में, जहां पर कि आपको अथॉरिटी से काम लेना हो। कहीं ना कहीं आपको, आपके टैलेंट को पहचानते हुए आपको ये जिम्मेदारी दी जाएगी जहां पर कि आप लोगों को गाइड कर पाएंगे और लोगों से आप कार्य कर पाएंगे और करवा भी पाएंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं।
9 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, वाटर गार्डन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है भाई आज के दिन आपको इमोशनल आप फील कर सकते हैं, कोई ऐसी बात कहीं ना कहीं आपको भीतर से दुखी कर सकती है या भावुक आप हो सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं वो किसी दुख की घड़ी में ही व्यक्ति भावुक होता है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा खुशी भी जो है भावुकता ले आती है, या कभी-कभी बहुत विपरीत परिस्थितियों में अचानक से प्राप्त की गई सफलता भी हमें भावुक कर देती है। तो आज आपके इमोशंस को आपको देखना ज़रूरी है, अपने आप को पहचानना ज़रूरी है। कभी-कभी कुछ चीज़ें जो हमारे भीतर मजबूती के साथ अटक जाती हैं, रुक जाती हैं, हमारा ईगो जो है वहाँ स्टिक हो जाता है और रोने से क्या होता है वो एनर्जी हमारी रिलीज हो जाती है, हम बहुत ज़्यादा सुकून महसूस करते हैं। तो डिवाइन आपको क्या कह रहा है कि आज आप इमोशनल हो सकते हैं, ऐसे में इमोशनल होने पर कोई महत्वपूर्ण डिसीजन नहीं लिया जाता है, विशेष तौर पर व्यवसायिक डिसीजन, तो बहुत ध्यान रखें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज में क्या गाइड कर रहे हैं 9 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, देखिए दो कार्ड आए हैं, shape shifter and she wolf, दोनों ही कार्ड जो है बहुत उग्र कार्ड्स हैं और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो है कहीं ना कहीं आप अपने भीतर एक बड़ा परिवर्तन महसूस कर सकते हैं। आज आपके सामने दो तीन अपॉर्चुनिटीज होंगी और आप सोचेंगे कि आपको किसको ग्रैब करना चाहिए, तो आपको अपने टैलेंट के अनुसार आगे बढ़ना चाहिए। हो सकता है कि आपको आज अपने व्यवहार में थोड़ी उग्रता दिखाई, दिखानी पड़े। समटाइम्स ऐसा देखा गया है कि कुछ नकारात्मक लोग या विपरीत परिस्थितियां जबरदस्ती पीछे लगे रहते हैं। ऐसे में आपको उस पैटर्न को ब्रेक करने के लिए उन लोगों को जो नकारात्मक लोग हैं, जो आपके लिए ठीक नहीं है, उनको अपने से थोड़ा सा दूर करने के लिए थोड़ा आपको क्रोध भी दिखाना पड़ सकता है, आपको किसी चीज़ का विरोध भी करना पड़ सकता है। आज आपकी अपनी एनर्जीज का सदुपयोग करें और ये जो उग्र एनर्जीज हैं, अगर आप इसे पैशन में तब्दील कर देंगे, अगर आप किसी चीज़ को प्राप्त करने में तब्दील कर देंगे, तो आप देखिए किस प्रकार आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, गार्डियन एंजल का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है अगर आपको किसी प्रकार को लेकर आप सोच रहे हैं, किसी बात को लेकर थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, तो बिल्कुल परेशान ना हो, आपके गार्डियन एंजल्स आपके साथ हैं, आप बिल्कुल भी अकेले नहीं हैं। अगर इस स्थूल जगत में कोई आपकी सहायता नहीं कर रहा है, अगर आपके सपोर्ट में कोई खड़ा हुआ नहीं है, तो आप चिंता ना करें। वो दिव्य जो डायमेंशन है, अदर डायमेंशन की जो दिव्य ऊर्जाएं वो आपको पूरा सपोर्ट कर रही हैं, आपके गार्डियंस आपको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, आपको राइट पाथ दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए कि आज आपको उदास होने के बजाय आपको खुश होना चाहिए कि आप यूनिवर्स के साथ कनेक्टेड हैं। अपने आप को शांत करें, अपने आप को ध्यान में लेके जाएं और जो फर्स्ट थॉट आता है जस्ट वर्क ऑन इट। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 9 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, एयर गार्डियन का कार्ड है, इसका मतलब साफ है थोड़ा विचारधाराओं में परिवर्तन लाने की जरूरत है। ऊर्जाएं नो डाउट आज की आपकी बहुत अच्छी हैं, लेकिन ऊर्जाएं अच्छी होने से अगर विचारधारा सही नहीं है तो भी गड़बड़ हो जाती है। ट्रेन को जाना है बॉम्बे, लेकिन पटरी जो है वो दिल्ली जा रही है, तो कहाँ से बॉम्बे पहुंच जाएंगे? तो स्वाभाविक सी बात है, ऊर्जा तो अच्छी है लेकिन जो विचारधारा है, आपका जो फोकस है वो आउट हो रहा है। तो आपको क्या करना है, कॉन्सेंट्रेट करना है, अपने आप को भटकाव की स्थिति से बचाना है। अगर ऐसे लोग हैं जो आपको भटकाने का प्रयास कर रहे हैं, आपको आपके मार्ग से विमुख करने का प्रयास कर रहे हैं, फिर वो चाहे आपके अपने परम मित्र क्यों ना हो, तो आपको जब तक कि आप अपना टारगेट अचीव नहीं कर लेते हैं, ऐसे लोगों से आपको थोड़ा किनारा करना पड़ेगा अगर आप वास्तविकता में सफलता चाहते हैं तो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमसे कहा जा रहा है, प्रोटेक्शन गार्डियन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आप और आपका परिवारजन पूरी तरह से सुरक्षित हैं, किसी भी प्रकार की असुरक्षा की भावना से आपको बचना चाहिए। आ, कहीं ना कहीं आपके जो नेगेटिव थॉट प्रोसेस हैं ये आपके लिए थोड़ा हर्डल क्रिएट कर सकते हैं, या हो सकता है कि आपने साइकोलॉजिकली अपना माइंडसेट ऐसा बना लिया है जो आपको केवल नेगेटिव थॉट प्रोसेस में लेके जा रहा है। तो आप कोशिश कीजिए, देखिए चीज़ों को समझिए, हमारी लाइफ में अगर 10% प्रॉब्लम होती है तो हमारी नेगेटिव थॉट प्रोसेस उसको बढ़ा बढ़ा के बढ़ा बढ़ा के 70% तक ले आती है और हम उसी को सच मानने लगते हैं। तो परिस्थिति अपनी जगह है, लेकिन आप अपने माइंड को, अपने थॉट प्रोसेस को उससे बिल्कुल डिटैच रखिए। आपको परिस्थिति में, प्रॉब्लम में खड़ा नहीं होना है, बल्कि प्रॉब्लम के बाहर खड़ा होना है, तभी आप उसका सोल्यूशन निकाल पाएंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 9 अगस्त 2023 के लिए। तारीख भी है नौ, मूलांक भी है नौ, और हमसे कहा जा रहा है प्रोटेक्शन गार्डियन का कार्ड है, कार्ड जो है वो रिपीट हुआ है। आपको कहा जा रहा है कि आपको अपनी असुरक्षा की भावनाओं से बाहर निकलना है, क्योंकि आज के दिन की ऊर्जाएं बहुत अच्छी हैं, energies are very high and this is very important कि आपके विचारधाराओं में सकारात्मक परिवर्तन होना जरूरी है। विशेष तौर पर अगर हम बात करते हैं आपके करियर को लेकर, आपके व्यवसाय को लेकर, धन संबंधी मामलों को लेकर और साथ ही साथ आपकी नॉलेज को लेकर। तो यहाँ बात हो रही है उन लोगों की जो कि स्टूडेंट्स हैं या प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। आपको विशेष ध्यान देने की जरूरत है, फोकस आउट ना करें, अपनी ऊर्जाओं का सदुपयोग करें और अपने थॉट प्रोसेस में एक सकारात्मक परिवर्तन लेकर आएं। साथ ही साथ आपको कहा जा रहा है कि जो भी कोई एक आपने अपने आप को ब्लॉक कर रखा है, आप अपने आप को कंफर्ट जोन में रख रहे हैं, उससे आपको बाहर निकलने की जरूरत है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। यदि आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।
आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 9 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण अधिक मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि नवमी है और आज का वार है बुधवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो कृतिका नक्षत्र पूरे दिन और रात्रि दो बज के उनतीस मिनट तक है। योग वृद्धि है दोपहर बाद तीन बज के उनचालीस मिनट तक, आगे ध्रुव योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है, पूरा पूरा इसका सदुपयोग कीजिए। करण तैतिल है, दोपहर बाद तीन बज के अट्ठावन मिनट तक, आगे गर करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के चौवन मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के नौ मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर 12 से 1:30 बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज बुधवार होने से मान्य नहीं है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझ के सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है दोपहर बारह बज के पांच मिनट और दोपहर बारह बज के अट्ठावन मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों उत्तर दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि उत्तर दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, उत्तर की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा धनिया या मूंग के दाने खाकर पहले 5 कदम पीछे चलिए और इस प्रक्रिया के दौरान अपने अपने इष्ट या भगवान श्री राम का अपने हृदय में ध्यान करके उनसे प्रार्थना करें, फिर ये यात्रा करें तो यात्रा मंगल में होती है, दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करता। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के पैंतीस मिनट से सुबह नौ बज के दस मिनट तक, फिर सुबह दस बज के बावन मिनट से दोपहर बारह बजे तक और फिर दोपहर बाद चार बजे से शाम सात बजे तक। तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है। इनमें अच्छे एफर्ट्स करेंगे तो बाकी दिन की अपेक्षा ज्यादा चांसेस है कि आपको सफलता मिले। आज की चंद्र राशि दर्शकों मेष है, सुबह सात बज के तैंतालीस मिनट तक आगे चंद्रमा वृष राशि यानी अपनी उच्च राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को होगा आज अपनी वाणी से लाभ, सुधरेगा स्वास्थ्य, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ही बेटर हो जाएंगी आपकी। और वृष राशि वाले अपने जीवन साथी से संतुलन पाएंगे जीवन में और इस सपोर्ट से आगे बढ़ने की प्रेरणा आपको मिलेगी। वहीं मिथुन राशि वाले आर्थिक नुकसान का सामना आज आपको करना पड़ सकता है, सोच समझ के कहीं पैसा लगाएं। और कर्क राशि वालों को होगा जबरदस्त लाभ, हर प्रकार से सफलता के योग बन रहे हैं। वहीं सिंह राशि वालों को मिलेगा करियर में एक बहुत ही आगे बढ़ने का मौका, एक नई पहचान। और कन्या राशि वाले आज धार्मिक स्थानों पर जा सकते हैं और मन आपका बहुत ज्यादा आध्यात्मिक रहेगा।
तुला राशि वाले स्वास्थ्य का रखे ध्यान, कोई गुप्त गूढ़ तथ्य आपको पता लग सकता है। और वृश्चिक राशि वाले जो अविवाहित हैं उनको योग्य प्रस्ताव मिल सकते हैं, अच्छे रिश्तों की बात चल सकती है। धनु राशि वालों को लेन देन में सूझबूझ बरतनी चाहिए, किसी को दिया हुआ धन आपको वापस मिल सकता है आज। और मकर राशि वाले जो छात्र छात्राएं हैं उनके लिए सफलता ला रहा है आज का ये दिन। कुंभ राशि वाले अपने भाई बहनों से पाएंगे सपोर्ट सिस्टम, आगे बढ़ने की मिलेगी प्रेरणा। और मीन राशि वाले इनको पराक्रम और आत्मविश्वास की वृद्धि होती दिखेगी, बहुत अच्छा सपोर्ट सिस्टम मिलेगा, अपने दम पे आप आगे बढ़ते हुए दिखेंगे। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन बहुत ही विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर लाकर जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, भगवान बुद्ध को मध्यम मार्ग का प्रणेता माना जाता है, यानी मध्यम मार्ग जिन्होंने शुरू किया या बताया समझाया आम जनमानस को, यानी उन्होंने अतिवाद से किनारा किया था और बीच का सरल साधना मार्ग आम जनमानस को दिया। ये उनके स्वयं के साधना काल में घटित हुई एक घटना का परिणाम था कि जब वो भूखे प्यासे तप करके पूरे शरीर से जर्जर हो चुके थे और लगभग मरने वाले थे, उस अवस्था में एक जल भरने जा रही कन्या के गीत के स्वर उन्हें सुनाई देते हैं, जिसमें बोल कुछ इस प्रकार थे कि वीणा के तारों को बहुत ज्यादा अगर खींच दिया तो टूट जाएंगे और ढीला छोड़ा तो उनमें स्वर उत्पन्न नहीं होगा, यानी कि कोई संगीत नहीं आएगा। इसलिए मध्यमा कसे, यानी बीच का कसे तो सुंदर संगीत उत्पन्न होगा। अब ये जीवन का सूत्र है कि अतिवाद से बचना चाहिए और बैलेंस बनाए रखना चाहिए। और बुद्ध से लगभग ढाई हजार वर्ष पहले परमात्मा श्री कृष्ण ने यही बात साधना योग के विषय में कही कि युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नाव बोधस्य योगो भवति दुखा, कि दुखों का अंत करने में जो सक्षम योग है ये उन्हीं से हो पाता है जो उचित आहार विहार करते हैं, उचित श्रम करते हैं, उचित निद्रा यानी समय पर सोना, समय पर जागना करते हैं और देह की आवश्यकता के अनुसार, ऋतुओं के अनुसार भोजन बिल्कुल उचित करते हैं। तो जो एकदम भूखा रहेगा, ना सोएगा, उससे भी साधन तत्व नहीं मिलेगा, और जो भोग की अति करेगा साधना की तो वो सोच ही नहीं सकता। तो आज की ज्ञान चर्चा का सार ये है कि अतिवाद से बचें। अति किसी भी चीज की बुरी हो सकती है। आप देखते हैं बहुत ज्यादा कसरत करके भी लोगों के नुकसान होता है शरीर में, और बिल्कुल नहीं करते तो उनके शरीर में रोग हो जाते हैं। तो मध्यमा रखें, मध्यम मार्ग पे चलें तो जीवन बहुत ही सुंदर हो जाएगा। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी समस्याओं के सरल समाधान आपको देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता को, अड़चनों को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से, पॉजिटिवली अग्रसर होते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप आज के दिन सुबह दस बज के पंद्रह मिनट के बाद में आटे और गुड़ से बनाई हुई 108 गोलियां ले लें, यानी आटे को गुड़ को मिला के पानी को मिला के 108 गोलियां बनाएं और फिर ये गोलियां ले जाएं जहां मछलियां हों और मछलियों को एक एक गोली आप पानी में डाल के खिलाएं और प्रत्येक गोली डालते वक्त पानी में आप बोलेंगे ओम नमो भगवते वासुदेवाय, फिर एक गोली लेंगे ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इसके बाद में सूर्यास्त के बाद पीपल के वृक्ष के नीचे जाएं, चौमुखा दीपक वहां जलाएं और अपने घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ अपने इष्ट और पितृगणों के निमित्त एक एक दीपक आप प्रज्वलित करें। ये सारे कार्य अगर आप करते हैं तो आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही सुख शांति से बीतेगा, ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, बहुत बार यूं होता है कि आप दृष्टि दोष के शिकार हो जाते हैं या किसी ऐसे स्थान से आप जाकर वापस आते हैं जहां नकारात्मकता यानी नेगेटिव एनर्जी का वास होता है, तो आपकी जो ऑरा है वो डैमेज हो जाती है और वो जो नेगेटिविटी है वो आप पर हावी हो जाती है और आप विभिन्न समस्याओं से घिर जाते हैं। ऐसी स्थिति में आपको कुछ उपाय अवश्य करने चाहिए, वरना ये परेशानी अगर बहुत समय ले चुकी हो और पुरानी हो जाए तो बहुत बड़ी समस्या में परिवर्तित हो जाती है, जिसका उपाय करना, इलाज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आपको करना यह है कि दो जोड़े पान और बावन लौंग के जोड़े और चौदह बर्फी, चौदह कांच की चूड़ी, सिंदूर और कपूर, ये सारी चीजें ले लें और एक पत्तल पे इन्हें रखें और अपने सिर पर से सात बार एंटी क्लॉकवाइज इनका उतारा करवा लें और फिर किसी जल स्थान पर या सुनसान स्थान पर इसे रखवा दें। जो व्यक्ति ये लेकर जाएगा रखने के लिए, वो वापस आके स्नान करे, ग्यारह पाठ बजरंग बाण के अवश्य करे स्नान के बाद में हनुमान जी के सामने। ये आप करते हैं तो इस समस्या से आप बाहर आ जाएंगे। ऐसे ही अगर ये समस्या बार बार होती हो और कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा ईर्ष्या रखकर, द्वेष रखकर आपको बार बार परेशान कर रहा हो, तो एक छोटा सा उपाय आपको निश्चित रूप से करना चाहिए। इस तरह की सभी समस्याओं से आपको बाहर भी निकाल देगा और ऐसी समस्याएं दोबारा आपके साथ नहीं होगी। करना सिर्फ ये है कि रात सवा दस बजे तीन बूंदी के लड्डू ले लीजिए, ढाई सौ ग्राम साबुत उड़द उबले हुए हों वो सामने रख लीजिए और 21 पाठ भैरव नामावली यानी भैरव अष्टोत्तर शत नामावली के करें और फिर सारी सामग्री को ले जाकर पीपल के वृक्ष के नीचे रख दें। इसके बाद में तीन दिन तक आप छोटे बच्चों में मिठाई बंटवाएं, मीठे चावल बनवाकर गौ माता को खिलाएं, तो ये जो सभी समस्याएं हैं इनसे आप बाहर आएंगे, आप बहुत जबरदस्त आपको आराम मिलेगा। ऐसे दर्शकों, जिन कन्याओं के विवाह में अनावश्यक विलंब हो रहा हो तो उनको चाहिए कि हर मंगलवार को गौ माता को दो रोटी बिना नमक की और गुड़ खिलाएं और सवा मुट्ठी अपने हाथ से लेकर चीनी, सवा मुट्ठी साबुत चावल और ग्यारह रुपए सिक्के के रूप में, और इन सब चीजों को एक सफेद कपड़े में बांधकर पूजा के स्थान पर रख दें और रोजाना दो घी के दीपक जलाकर तीन माला सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, इसकी तीन माला करती रहें। बहुत ही शीघ्र बहुत ही अच्छी जगह पर विवाह तय होगा। कार्य सिद्ध होने के बाद में जो सामग्री आपने बांध के रखी है इसको किसी ना किसी नदी में आपको प्रवाहित करना होगा, ये बहुत आवश्यक है।
तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक प्रियंका जैन जी की जालोर से। 20 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे का इनका जन्म है और सुबह नौ बज के अठारह मिनट का समय है जालोर में। प्रश्न किया है लव मैरिज और अरेंज्ड, ये इनका प्रश्न है कि शादी कैसी होगी इनकी। देखिए प्रियंका जी, वृश्चिक लग्न है आपका, जिसमें सप्तमेश शुक्र और लग्नेश दोनों युति कर रहे हैं, यानी साथ में बैठे हैं। सप्तम में उच्च का चंद्रमा, यानी वृष राशि का सप्तम में चंद्रमा है। अब ये सारी चीजें साफ साफ दर्शा रही है कि आप अपने मन के अनुसार पसंद के लड़के से ही विवाह करेंगी। थोड़ा सा ध्यान ये रहे कि आपके पंचमेश गुरु नीच राशि में और पंचम में शनि है, जिसकी तीसरी दृष्टि सप्तम भाव पे है, विवाह भाव पे है, जो ये दर्शा रही है कि एक तो आपके निर्णय गलत हो सकते हैं, यानी आपका जो सिलेक्शन है हो सकता हो गलत हो। दूसरा, आपके विवाह में अड़चने आ सकती है। तो ऐसे में आप गुरु के जाप करवाइए और शनि शनि ग्रह की शांति भी करवा लीजिए। ये दोनों काम बहुत जरूरी है, तो फिर आपका सिलेक्शन ठीक रहेगा, विवाह में कोई अड़चने नहीं आएंगी। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने की, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और आपकी मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही साथ एक निवेदन ये कि श्रावण मास चल रहा है तो वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में अवश्य करें। ये जो प्रकृति आपके सामने है ये साक्षात भगवती है, तो इनकी सेवा कीजिए। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।